सूरत कठुआउना, दिल्ली, दिन, तारिक, जगे अलग-अलग हैं। लेकिन हर जगे कम उम्र की बच्ची के साथ ही रेप हुआ। इसे में जानते हैं कि कौन से देश में बच्चों के साथ रेप करने की क्या-क्या सजाएं है। हर्याना सरकार ने अपने अपने राज्यों में बारे साल से कम उम्र की बच्ची के साथ बलातकार मामले में फांसी के सजा देने का विध्यक तैयार किया है। और इस पर कानून बनाने की तैयारी है। दिल्ली में इसी तरह का कानून पारित करने के लिए दिल्ली महिला आयो की अध्यक्ष अंशन पर बैठी है। वो एक कदम आगे जाकर बलातकारियों को छे महीने के भीतर फांसी देने की मांग कर रही है। केंद्री महिला एवं बाल विकास मंत्राले भी मद्द प्रिदेश, राजिस्तान और हर्याना के नई विध्यक से इत्थिफाक रखते हुए राश्ट्री इस्तर पर पोस्को एक्ट में बदलाव की बात कर रहे हैं। पूरी दुनिया में रेप को लेकर अलग-अलग सजा का कानून है। रिटेशनिस्ट देश कहा जाता है। उनके मताबिक ऐसे कई रिटेशनिस्ट देशों में भी बच्चों से रेप के लिए फांसी की सजा का प्रावधान नहीं है। हाला कि यहां बच्चों से यौन हिंसा के लिए कड़ी सजा तैकी गई है। 2016 में हक सेंटर फोर चाइल्ड राइट में दुनिया भर में देशों में बच्चों के साथ हुई यौन हिंसा और रेपर सजा के प्रावधान पर एक रिपोर्ट तैयार की थी। इस रिपोर्ट के मताबिक हर देश में बच्चों के साथ रेप पर अलग-अलग सजाएं दी जाती है। मौत की सजा को असमवेधान एक भूशित कर दिया गया। खोर्ट का कहना है कि जिस मामले में मौत नहीं हुई है उसमें मौत की सजा देना अनुपाती नहीं है। यानि सजा जर्म से ज़्यादा बड़ी है। इसलिए उन राज्यों में मौत की सजा नहीं होती। हाला कि अमेरिका में बच्चों के साथ रेप के मामले में राज्यों के अनुसार प्राफधान भी अलग अलग है। जिन देशों में मौत की सजा नहीं है उन में बच्चों के साथ रेपर सबसे सخت कानून फिलिपिन्स में हैं। बच्चों के साथ रेप साबित होने पर दोशी को बिना पेरोल के 40 साल जेल की सजा सुनाई जाती है। गामर रेप का दोशी पाई जाने पर पहली बार में 15 साल की जेल होती है और दूसरी बार दोशी पाई जाने पर 20 साल की कैद और तीसरी बार में 25 साल की कैद का प्राबधान रखा गया है। नियुजिलेंड में इस तरह के अपराद पर ये सजा 20 साल तक की है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की 2013 की एक रिपोर्ट के मताबिक दुनिया में सिर्फ आठ देशों में बाल अपरादियों के लिए फांसी के सजा का प्राबधान है। ये देश हैं चीन, नाइजीरिया, कांगो, पाकिस्तान, इरान, सौधी अरब, यमन और सूडान। हक की सह निदेशक भारती अली का कहना है दुनिया के जादतर देश फांसी पर रोक लगा रहे हैं और हम के पिछरते जा रहे हैं। जो लोग बच्चियों के मामले में बलातकार पर फांसी की वकालत करते हैं, उनको सोचना चाहिए कि रेप पर फांसी होने पर हर दोशी रेप के बाद बच्ची की हत्या कर सकता है। हमें इस तरक पर ध्यान देने की जरूरत है।